हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका एक बाई फिर से अपने यूटूब चलन नौलेच में आई एफमस 3.0 पर हम सरेंडर बिल कैसे बनाएंगे आज की पूरी प्रॉसेस यही है प्लीज आप वीडियो को स्किप मत कीजेगा क्योंकि जो मेन पॉइंट है इस वीडियो के वह आप स्किप कर देंगे तो आपको यह समझ में नहीं आएगा कि आपको यह कारी कैसे करना है यहाँ पर हमें सबसे पहले जो लीव सैंचन रिक्वेस्ट है वह एचो को फॉरवड करनी पड़ेगी होस रिक्वेस्ट को वैरिफाई करेगा वैरिफाई करने के बाद बिल हम ट्रेजी फॉरवड करेंगे तो यह प्रोसेस पूरी कैसे होगी आईए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपको यहाँ पर डीडियो के द्वारा लॉग इन करना है उसके बद आपको यहाँ पर option पर आ रहेगा यहाँ पर sanctions वाले option पर आना है आपको यहाँ option मिलेगा request leave surrender इस पर आपको click करना है जैसे आप इस पर click करेंगे एक page open होगा आप यहाँ देखेंगे aid surrender leave मतलब आपको सबसे पहले surrender leave mention करनी है उस employee की जो भी surrender उठा रहा है इस पर आपको click करना है जैसे आप इस पर click करेंगे आपको इस employee को search करना है जिसकी भी आपको यहाँ पर surrender का payment बनाना है यहाँ पर आप नीचे से उस option को select कर लिजी ताकि आपके सामने सारे employee show हो जाएंगे यहाँ हम उस employee को search कर लेंगे अब जैसे हमें वो employee दिखेगा उसके सामने हमें यहाँ पर add leave वाले option पर click करना है add leave वाले option पर जैसे click करेंगे employee की basic details हमारे सामने open होगी यहाँ पर हमें financial year select करना है सबसे पहले दोजार चोईस पच्चिस अब यहाँ पर उस employee ने किती तारीक को यह form apply किया है उसकी date आपको यहाँ पर mention करनी है तो यहाँ पर हम date डाल देंगे जैसे यहाँ हम date डालेंगे उसके बाद हमें balance leaves डालनी है यहाँ पर कि उसका जो balance है leave का वो कितना है surrender leave का उसके बाद यहाँ पर आगे उसकी यहाँ पर कितनी leaves का वो payment उठा रहा है enter number of surrender leaves वो आपको यहाँ पर mention करनी है अब आपको यह document अटेच करना है leave sanction order जो कारेले द्वारा निकाला गया है leave surrender sanction का यहाँ पर आप sanction लिख दीजिए जो लिखना चाहिए वो लिख सकते है उसके बाद आपको यहाँ पर browse वाले option पर click करना है जैसे आप browse वाले option पर click करेंगे आपको यहाँ पर एक pdf file attach करनी होगी जो भी आपने कारेले का sanction order निकाला है वही pdf file आपको यहाँ पर पहले से बनाके रखनी है ताकि आप उसे attach कर सकें यहाँ select कर लें इसको open कर दें जैसे ही आप open करेंगे नीचे आपके पास यह जो file है यह select हो जाएगी मैं आपको scroll करके बता देता हूँ यहाँ scroll करके देखेंगे तो आपके सामने document भी attach हो गया है लीव का balance भी आपके सामने आ गया है अब आपको यह सारी चीज़े चेक करने के बाद नीचे option मिल रहा है submit बटन का आपको simple यहाँ पर submit बटन पे click करना है एक बात और बता दूँ आपको लगता है कि आपने extension order गल करना है यह बटन पर जासे हम click करेंगे हमें थोड़ी देर में message प्राप्त होगा उसके लिए यहाँ हम देखेंगे कि जैसे हमने submit बटन पे click किया हमें एक message मिलेगा कि request has been successfully submitted and forward to HO for approval इसका मतलब है आपने radio login से leave surrender की request generate करी है अब यह कहाँ पे चली गई है submit करते ही HO वाले पे अब ok करने के बाद हमें यहाँ से role change करना है वापस से change desk and role पे click करना है जैसे हम इस पे click करेंगे अब हमें यहाँ पे जाना है HO वाले role से तो जो हम पे भी आपका HO role है उस पे आपको click करना है employee management पे click करना है अब आप HO वाले role पे चले गए हैं अब आपको यह bill कहा मिलेगा अब हम check करेंगे bills वाले option में जाएंगे bills वाले option में जाने के बाद यहाँ पे हमें नीचे option मिलेंगे sentience के तो sentience में हम देखेंगे leave surrender request तो आपके पास कोई leave surrender request आई है या नहीं तो हमें यहाँ से check करना है इस पे click करेंगे जैसे हम इस पे click करेंगे अब हमने यहाँ पे message मिलेगा कि हमारे पास एक request आई हुई है यहाँ आप देख सकते हैं employee ID आजेगी उसका employee name आजाएगा किती leaves है उसके पास balance किती बची है क्या लिया है उसने उसके बाद document का description आजाएगा status आजाएगा sanction not generated yet मतलब अभी तक sanction generate नहीं हुई है जब तक आप echo से इसको verify नहीं करेंगे अगर आपको किसी भी तरह की कोई problem आती है आपको लगता है कि sanction गलत generate हो गई है तो आपको यहाँ पे simple reject बटन पे click कर देना है अभी हम यहाँ पे verify बटन पे click करेंगे जैसे ही verify यह सब इसमें mention होगा तो आपको यह सोच समझ के डालने ही सारी entry इसके बाद इसको यहाँ पे yes करना है जैसे ही आप yes बटन पे click करेंगे leaves detail has been verified successfully आपको इसको ok कर देना है अब जैसे हम इसको verify करेंगे हमें यहाँ पे नीचे option मिलेगा generate sanction का तो हमें generate sanction पे click करना है जैसे ही ह आपके पास आ जाएगा इसको आपको simple यहाँ पे ok कर देना है जैसे आप ok करेंगे तो आपको एक आपकी PDF यहाँ पे मिलेगी उसको आपको e-sign करना रहेगा तो e-sign किसके द्वारा होगा DDO के OTP के through तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके पास एक application मिलेगी आपको कार दिनांक के तदिकारी करमचारों की वित्ती वर्ष में 15 दिवस के उपारजी तवकाष समर्पित करने की एवज में 15 दिवस के समर्पित उपारजी तवकाष के नकत भुकतान की स्विक्रती प्रदान की जाते है यह automatic आ गया है सेवा पुस्तिका में इसका mention कर दिया है तब आपने sanction जारी करी है नेम आ जाएगा पदनाम आ जाएगा आवेदन दिनांक आ जाएगी आवेदन राशी दिनांक आ जाएगी जो भी आपके पास उपलब्द उपारजी तवकाष है वो आ जाएंगे समर्पित अबकारशी आ जाएंगे उसके बाद 6 उपारजी तवकाष जो बचें वो आ जाएंगे, टोटल राश ही आ जाएगे, अब इसको आपको e-sign करना है, तो आपको e-sign वाले option पर जाके click करना होगा, जैसे आप e-sign वाले option पर click करेंगे, थोड़ी दिर में आपके ddo के पास एक otp प्राप्त होगा, जो ddo है, उनके पास otp चला गया है, अब हम यहाँ पर otp जो ddo हैसे वा प्राप्त कर लेंगे, और यहाँ पर insert करेंगे, यहाँ आप जैसे ही otp डाल के insert करेंगे, तो आप देखेंगे कि आपकी जो sanctions है, वो successfully e-sign हो चुकी है, तो आपको यहाँ पर इसको ok कर देना है, जैसे आप ok करेंगे, आपके सामने जो आपकी sanction है, वो generate होके आ जाएगी, इसको आपको यहाँ से download कर लेना है desktop पर, जैसे आप desktop पर download करेंगे, आप आपको इसको save कर लेना है, आप इसको save करके रख लीचे, मैं आपको एक बार scroll करके बता देता हूँ, यहाँ पर e-sign हो चुके हैं, e-sign हो यहाँ यहाँ पर, आप देख सकते हैं, signature not verified वाले, तो इसको आपको अभी यहाँ से cross कर देना है, जैसे आप इसको यहाँ से cross करेंगे, अब आपको वापस से change day scroll पर जाना है, change day scroll पर जाने के बाद आपको वापस से access work space पर जाना है, अब dex 2 पर जाएंगे, हम ddo पर जाएंगे, ddo से login कर लेंगे, employee management पर जाएंगे, employee management पर जाने के बाद हमें यहाँ पे bills वाला option मिलेगा, जिसमें हमें surrender bill का option मिलेगा, surrender bill के ओप्शन में हमें यहाँ पे bills generation पे klik करना है, इसके बाद हमें यहाँ पे here sentient year select करना है, 2024 उसके बाद group select करेंगे, group select करने के बाद हमें यहाँ यहाँ बटन पे दिखक करना है, search button पे हम जैसे एक click करेंगे यहां हमें employee का name आजाएगा office name आजाएगा, group आजाएगा, reason आजाएगा कि surrender bill not processed yet जैसे हमें DA area वाले section में आप देखें यहां पे दो option दियो हुए थे auto DA area process and DA area manual तो यहां पे हम पहले एक tab में काम करते थे फिर दोसरी में जाना पड़ता था, इसी तरह यहां पे यह process दी गई है, कि surrender में भी हमें यहां पे दो option दिये हुए है bill generation and bill list, जब आप bill generate यहां से कर देंगे मैं आपको एक बाग करके बता रहता हूँ, यहां पे हमें check box पे click करना है, वही simple process इनिशेट बटन पे click करना है, जैसे इनिशेट बटन पे click करेंगे, हमें message देगा, are you sure you want to submit this request, आपको yes बटन पे click करना है yes बटन पे click करते ही, यहां पे आपको एक message मिलेगा, bill reference has been successfully submitted, लेकिन यहां पे गौर करने वाली बात यह है कि जब भी हम यहां पे successful आता था हमारे तो एक reference number generate होता था यहां पे एक reference number generate नहीं हुआ है, क्योंकि क्यों नहीं हुआ है क्योंकि यह portal जो है अभी इसका जो second part है, bill list वाला वो अभी फूरी तरह से update नहीं है अभी एक बार हम यहां पे इसको ok कर देते हैं, ok करने के बाद आप देखेंगे अब हम इस वाले option पे चलेंगे, bill list वाले पे bill generation में हमें bill को initiate करना होगा, bill list में जाके हमें इसको auto यहां आप देख सकते हैं, auto leave surrender process इसका मतलब है यहां ही से इसको auto process करना है हमें treasury के लिए, तो यहां पे हम pay year select करेंगे, month select करेंगे and group select करेंगे, इसके बाद search button पे click करेंगे तो हम देखेंगे कि हमें कोई record अभी प्राप्त नहीं हुआ है तो बस यह वाला part इसका update होना बाकी है surrender का जब यह part update हो जाएगा तो इसकी information में आपको दे दूगा और यह पूरी process है, सारी process यही रहेगी एकदम सेम कि आपको पहले, सबसे पहले leave की, जो request हो कैसे generate करनी है HO को कैसे forward करनी है, verify कैसे करनी है वापस आपको e-sign कैसे करने है, उसके बाद आपको ddo role पर कैसे आना है Bill generation में जाके Bill request को initiate करना है और इस वाली tab में आके Bill list में आपको इस Bill को forward कर देना है जब भी आपका Bill यहाँ show होने लग जाएगा या आप जब भी बनाएंगे या यह update हो जाएगा दो-तिन दिन में तो आप इस Bill को यहाँ से easily forward कर देंगे आपको यहाँ पर शो हो भी जाएगा तो यह थी पूरी process surrender Bill बनाने की अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज चैनल को सबसे फिले subscribe कीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले Thank you so much